नमस्कार दोस्तों, welcome to study I Q I S. Study I Q I S के एथिक्स डिलेमा सेशन में आप सबका स्वागत है। मैं चांद कुबा आज आपके साथ डिस्कस करूंगा सोक्रेटिस यानी कि सुकरात के बारे में। मैं आपको यहाँ पर इनिशियली बताना चाहता हूँ कि जब हमने लास्ट कुछ सेशंस में बात की थी श्री अरबिंदो के बारे में, हमने बात की थी राजा राम मोहन रॉय के बारे में, उस समय हमने इन शख्स का जो है वो नाम काफ़ी बार लिया था। मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ, आज हम जिनकी बात करने वाले हैं सोक्रेटिस की, इन्हें फादर ऑफ एथिक्स भी कहा जाता है। फादर ऑफ एथिक्स क्यों कहा जाता है वो आप आज समझेंगे। मैं यहाँ पर एक और बात बता दूं आपको कि मॉरल करेज की जो हम बात करते हैं कि what you say, what you believe in, do you have the guts to take the stand for the same, उसका जो जीता जाता जागता एग्जाम्पल है वो हमें सोक्रेटिस यानी कि सुकरात में देखने को मिलता है। सो, सुकरात या सोक्रेटिस हमारे सिलेबस का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। साथ ही में ये एक ऐसे फिलोसोफर हैं जो कि हमारी लाइफ में भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। आज इनसे हम शुरुआत करेंगे और इनको अच्छे से पढ़ने की कोशिश करेंगे ताकि एग्जाम में अगर इनका क्वेश्चन आ भी जाए तो आप इन्हें अच्छे से कवर करके आ सकें। चलिए, so I welcome you all. आज का हमारा सेशन पाँच बजे नहीं हुआ, साढ़े सात बजे हो रहा है for some reason, and I believe कि आप सब लोग जुड़ चुके होंगे रेगुलर की तरह ही। So Shivani, okay, Salim, Kshitish, Ankita, I welcome you all, good evening once again. And चलिए शुरुआत करते हैं हमारे आज के इस सेशन से। सो सोक्रेटिस की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि भाई आज आखिरी दिन है। अगर आप सब्सक्राइब करना चाहते हैं हमारे जो LIVE Foundation Batch चल रहा है, सिक्स्थ LIVE Foundation Batch को, उसे सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो आज कर सकते हैं। चौबीस महीने की वैलिडिटी के साथ आपको ये बैच मिल रहा है, जहां पर आपको नॉमिनल सा प्राइस है उस पर ये बैच दिया जा रहा है। करना क्या है, चांद लाइव का एक आपको कोड इस्तेमाल करना है और ये बैच का आप फायदा उठा सकते हैं। सुबह आठ बजे से इसकी क्लासेस रहती हैं, सो चांद लाइव का इस्तेमाल करके इसको यूज कर सकते हैं। चलिए नाउ दूसरी बात ये कि मैंने अपनी सारी पीपीटीज यहाँ डाउनलोड कर भेज देता हूँ, आप इससे डाउनलोड कर सकते हैं और लिंक में रह सकते हैं। दूसरा, आप मुझे सवाल भेजना चाहें तो इन सभी चैनल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करते हैं हमारे आज के मेन थिंकर की, फिलोसोफर की। देखिए, जब बात की जाती है सोक्रेटिस की, ऑलराइट, सो सोक्रेटिस जो है वो ग्रीक फिलोसोफर हैं, अथेंस से बिलोंग करते हैं और फाउंडर ऑफ वेस्टर्न फिलोसफी इन्हें कहा जाता है। अगेन यहाँ पर कोई बोल रहा था कि पार्ट ए ले आइए क्षितिश, ये पार्ट ए का ही हिस्सा है, है ना। सो फिलोसोफर्स हम यहाँ पे पढ़ रहे हैं। सो ग्रीक फिलोसोफर अथेंस से बिलोंग करते हैं। उस समय कंसेप्ट हुआ करता था सिटी स्टेट्स का, यानी कि जो शहर होते थे वो अपने आप में स्टेट्स हुआ करते थे। सो अथेंस, स्पार्टा, इस तरह की डिफरेंट डिफरेंट सिटी स्टेट्स हुआ करती थी। उन्हीं में से एक सिटी स्टेट थी अथेंस, जिसका ये हिस्सा थे। नाउ ये मैंने कहा कि वेस्टर्न फिलोसफी के फाउंडर कहे जाते हैं, इन्हें फादर ऑफ एथिक्स भी कहा जाता है। और इनको कौन से खंड काल में आते हैं, कौन से टाइम पीरियड में इनका आना हुआ, इनका कब जन्म हुआ, कब डेथ हुई, तो वो है 470 बीसी से 399 बीसी के बीच में ऐसा माना जाता है कि ये 71 इयर्स का समय था जो कि ये रहे अथेंस में। दूसरा, आप ये देखेंगे कि उस समय जब ये ग्रीक में या अथेंस में अपनी फिलॉसफी दे रहे थे, उसी के पैरेलल में हमें देखने को मिलता है कि भारत में बुद्धिज्म और जैनिज्म की शुरुआत हो रही थी, उनकी फिलॉसफी अभी इनिशियल स्टेज में हमें देखने को मिलती है। तो आप इनमें पैरेलल भी देख सकते हैं। सो एक कंटेक्स्ट के लिए मैंने आपको बताया कि ये इनका कालखंड रहा। नाउ इनका मेन आइडिया क्या था? इनका मेन आइडिया था कि हमें अपना जीवन कैसे व्यतीत करना चाहिए। सो मैंने कहा कि फादर ऑफ एथिक्स हैं, यानी कि एथिक्स की जो शुरुआत हो रही है, एथिक्स की जो शुरुआत हो रही है वो हमें सोक्रेटिस की फिलॉसफी में देखने को मिलती है। इनसे कई सारी कोटेशंस जो है exam में एज it is उठकर आ जाती हैं। तो आज अगर हमने ये समझ लिया, और ये आज की में जो हमारा पूरा फिलॉसफी का जो कंसेप्ट रहने वाला है सोक्रेटिस की, मैं कोशिश करूंगा कि एक कहानी के रूप में फ्लो में आपको समझा दूं। सो कहानी समझेंगे सोक्रेटिस की, ध्यान से समझना, ठीक है। चलिए, so yes, good evening, good evening, welcome you all, good evening. Now so मैंने आपको कहा कि कैसे हमें अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए, how we ought to live, कैसे हमें अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए वो बताते हैं। कैसा है हमारा जीवन वो नहीं बताते, कैसा होना चाहिए आइडियली, इसीलिए इनको आइडियलिस्ट कहा जाता है। ऑलराइट, now teacher of Plato आपने पढ़ा होगा, ट्रिनिटी है ये, सोक्रेटिस, फिर इनके बाद इनके शिष्य थे प्लेटो, प्लेटो के बाद इनके शिष्य आते हैं, प्लेटो के भी जो शिष्य थे या स्टूडेंट थे वो कौन थे, अरिस्टोटल थे। सो ये तीनों को हम पढ़ने वाले हैं, आज हम सोक्रेटिस को पढ़ेंगे। एनी how, इनका जो बिगेस्ट कंट्रीब्यूशन हमें देखने को मिलता है वो है इनकी the theory of knowledge. The theory of knowledge से ही आज के हमारे जो कंसेप्ट्स हैं वो हम डिस्कस करेंगे। इनकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही फेमस मैं लाइन ऑफ फिलोसफी बता दूं, कहते जी my philosophy is my life. अब इसका क्या कंटेक्स्ट है, किस लिए इन्होंने कहा, वो आज की हमारी स्टोरी में हम समझेंगे। इनफैक्ट मैं आपको यहाँ बता दूं कि आज की आज की जो भी हमारी जो कोटेशंस रहेंगी वो हम एक ही स्टोरी में समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है, एक स्टोरी के माध्यम से उसे समझेंगे। चलिए, अब शुरुआत में मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि इन्होंने जो मेथड ऑफ डिस्कोर्स दिया वो था डायलेक्टिक्स का मेथड। दरअसल उस समय जो समय चल रहा था वहां पे जो टीचर्स हुआ करते थे उन्हें सोफिस्ट्स कहा जाता था। वो सोफिस्ट्स क्या कहते थे? वो कहते थे कि हमें लोगों को फैक्ट्स बताने चाहिए और वो फैक्ट्स लोगों को मान लेने चाहिए। जो टीचर फैक्ट बता रहा है आपका एज अ स्टूडेंट कर्तव्य बनता है कि वो फैक्ट मान लो। और उनका जो मेन कंसेप्ट था, सोफिस्ट जो थे उनका जो मेन कंसेप्ट था वो ये था कि education should be there for the purpose of power and money. जो सोफिस्ट थे उनका पर्पस था कि एजुकेशन जो है वो हमें इसलिए पानी है क्योंकि हम पावर और मनी को हासिल करना चाहते हैं। That is the purpose of gaining education. और उनकी जो एजुकेशन थी वो फैक्चुअल थी। उनको लगता था कि टीचर से एजुकेशन जाती है स्टूडेंट के पास और education should be a paid profession, उनको ये ऐसा लगता था। सो, जो सोफिस्ट थे वो पैसे के लिए पढ़ाते थे, बेसिकली वो फैक्ट्स की जानकारी आपको दे देते थे। लेकिन एक ऐसे माहौल में जहां पर सारे सारे के सारे सोक्रेटस के दुश्मन थे या सोफिस्ट कहेंगे जिनको, ऐसे माहौल में ये अकेले ऐसे व्यक्ति थे कि जो कहते हैं कि भाई नॉलेज हमें बाहर से गेन नहीं करनी है, हमें सोफिस्ट से नॉलेज नहीं मिलती है। ये कहते हैं कि नॉलेज हमारे अंदर है, knowledge is within us, हमारे अंदर है, हर व्यक्ति के अंदर वो नॉलेज का पार्ट है। और टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी ये नहीं है to deliver the facts, no, teacher की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो आपके अंदर से उस ज्ञान को निकालने की कोशिश करे, उस ज्ञान को आपको बोध कराने की कोशिश करे, रियलाइज कराने की कोशिश करे। ये एक असली टीचर का रोल होना चाहिए। ना ये कहा किसने? ये सोक्रेटस या सुकरात ने कहा। सो, इनका क्या तरीका था? ये कहते थे कि आप स्टूडेंट को फैक्ट्स मत बताओ, आप मत बताओ कि आइसक्रीम खाना गलत है, आप मत बताओ कि इसमें इतनी कैलोरीज होती हैं, no, you don't need to tell. आप स्टूडेंट से पूछो कि भाई क्या ये सही है आपकी बॉडी को। मैंने एक एग्जांपल भी लिया, ये कहता है कि अगर मान लो कोई स्टूडेंट कह दे कि भाई मुझे आइसक्रीम पसंद है, तो सोक्रेटस ये नहीं कहेगा कि यार आइसक्रीम मत खाओ, आइसक्रीम आपके लिए अच्छी नहीं है क्योंकि आइसक्रीम आपके शरीर को इतनी ज़्यादा ओवर कैलोरीज दे देती है, आपको जुकाम हो जाएगा। नहीं, सोक्रेटस आपसे पूछेगा अच्छा ये बताओ तुम्हें आइसक्रीम पसंद है, कोई बात नहीं, लेकिन ये बताओ कि तुम्हारी बॉडी को कितनी कैलोरीज की रिक्वायरमेंट है। आप खोजोगे, उसे बताओगे जी हमारी बॉडी को हर दिन इतनी कैलोरीज की रिक्वायरमेंट है। अच्छा तो ये बताओ कि आइसक्रीम में कितनी कैलोरीज होती हैं। फिर आप कहोगे जी आइसक्रीम में गूगल पे दिखा रहा है इतनी कैलोरीज होती हैं। अच्छा फिर ये बताओ कि क्या वाकई में हमारे को हमारे अच्छे जीवन के लिए अच्छी हेल्थ की रिक्वायरमेंट होती है? आप कहोगे हाँ जी होती है। तो अगर आप अपने रिक्वायरमेंट से ज़्यादा कैलोरीज का इंटेक कर रहे हो, इसका मतलब क्या होगा? आपका शरीर क्या पॉजिटिव डायरेक्शन में जाएगा या फिर आपके शरीर में कोई दिक्कत आएगी? आप सोचने पे मजबूर हो जाओगे कि यार वाकई में बात तो ठीक कह रहा है कि अगर हमने ज़्यादा कैलोरी का इंटेक किया तो हमारे शरीर में दिक्कत आनी लाजमी है। और इस तरह से आपको धीरे धीरे रियलाइजेशन होना शुरू होगा कि जहां पर आपने कहा था कि ice cream is good for me, ice cream gives me pleasure, so ice cream is good for me, अब धीरे धीरे आपको ये रियलाइज करवा देंगे, सिर्फ सवाल पूछ पूछ के ये रियलाइज करवा देंगे कि भाई वाकई में आइसक्रीम मेरे लिए हो सकता है कि शॉर्ट टर्म प्लेजर मुझे दे जाए, बट लॉन्ग टर्म में ice cream is not going to help me. So ये तरीका है डायलेक्टिक्स का, जहां पर आपसे सवाल पूछे जाते हैं, आपको डिबेट का हिस्सा बनाया जाता है। आपसे सवाल पूछ पूछ कर आपको उस पॉइंट पर लेकर आते हैं सोक्रेटस, जहां पर आपको खुद रियलाइज हो जाए that the fact or the logic that I was giving is completely flawed, the fact or the logic that I was presenting is not going to help me in long run. So ये होता है डायलेक्टिक्स का मेथड। आई होप कि आपको डायलेक्टिक्स का ये जो कंसेप्ट है ये समझ आ गया होगा जो सोक्रेटस ने यहां पर बताया। सोक्रेटस ने अगेन मैं बता दूं कि इनका एक ही तरीका था आपको रियलाइज करवाने का, सही ज्ञान देने का, वो ये था कि आपके अंदर ज्ञान छुपा है, उस ज्ञान को बस मैं आपको निकालने में हेल्प करूंगा। He, he was saying, he was saying कि I am like my wife who was a midwife. So इनकी जो वाइफ, जो इन, sorry, I I am like my mother who was a midwife. So इनकी जो मदर थी वो, जैसे हम बोलते हैं ना, पहले गांव में होती थी, दाई होती थी जो कि बच्चे को जन्म दिलवाने में मदद करती थी। ये कहते हैं कि एक टीचर का भी रोल वही होता है, टीचर भी एक मिडवाइफ की तरह ही होता है, एक दाई की तरह होता है जो हमारे अंदर छुपे हुए ज्ञान को बाहर लाने में मदद करता है। और वो ज्ञान को बाहर लाने में मदद कैसे करेगा? कहते हैं जी डायलेक्टिक्स का मेथड है, आपसे सवाल पूछेगा, आपसे सवाल पूछेगा, आपके जो तर्क हैं उन्हें गलत प्रूव करने में आपकी मदद करेगा और धीरे धीरे आपको उस पॉइंट तक ले जाएगा जहां पर आपको खुद समझ आ जाएगा कि यार मैं गलत रास्ते पर चल रहा था। सो, ये इनका तरीका था, डायलेक्टिक्स का इसको हम तरीका बोलते हैं या जरिया बोलते हैं। सो, ये कहते हैं कि true insight comes from within. इनकी ये जो कोटेशन है, अब इनकी कोटेशंस को नोट करते रहना, वो किस कंटेक्स्ट में ये कोटेशन कही गई है वो मैं आपको यहां पर बताता रहूंगा, ठीक है। सो ये कह रहे हैं कि true insight comes from within. अगर इन्होंने ये कह दिया कि true insight comes from within, now you know कि ये किस कंटेक्स्ट में कह रहे हैं। अगर आपके पास ये कोटेशन आ जाती है कि true insight comes from within, तो सोक्रेटस ने या सुकरात ने ये किस कंटेक्स्ट में कही, अब आपको समझ आ गया होगा कि वो कह रहे थे कि हमें डायलेक्टिक्स के माध्यम से अपने अंदर छुपे हुए ज्ञान को बाहर लाना है। सो, ये है पहली कोटेशन जो आज हमने यहाँ पर की। आई होप कि आपको चीजें समझ आ रही होंगी। अगर चीजें समझ आ रही हैं तो मुझे थम्स अप देकर बताते रहिएगा। ऑलराइट, सो कमेंट बॉक्स में मुझे बताते रहना कि चीजें समझ आ रही हैं। Alright, so if you understood the concept give me thumbs up. Okay, चलिए सो नेक्स्ट कंसेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। नाउ नेक्स्ट कंसेप्ट, अब एक स्टोरी के माध्यम से मैं आपको लेकर चलता रहूंगा। अब होता क्या था कि जो ये समय था, आज से लगभग हम बात कर रहे हैं 2400 साल पहले के समय की, इस समय एथिक्स का कोई अलग से सोर्स नहीं था, only religion was the source of ethics. जो आपके जो रिलीजन के लीडर्स थे, उन्होंने जो कह दिया वो आप एथिक्स के रूप में लेकर चलते थे। आपके धर्म ग्रंथ में जो कह दिया गया कि भाई इंसान को दूसरों से प्यार करना चाहिए तो वो एथिक्स है। अगर धर्म ग्रंथ में कह दिया गया कि आपको केवल अपने धर्म के लोगों से प्यार करना चाहिए तो आपके लिए एथिक्स वही है। You are not suppose to question. आप क्वेश्चन नहीं करोगे कि धर्म ग्रंथ में ये बात क्यों कही गई। सो, एथिक्स का जो सोर्स हुआ करता था उस समय में, that was an external source. आपको जो बाहर से बात बता दी गई केवल वही आपका एथिक्स है। आप उसे you were suppose to understand and you were suppose to follow that blindly कि भाई हमारे धर्म ग्रंथ में ऐसा कहा है कि हमें एक दिन में 50 या एक दिन में let's say 10 घंटे काम करना है, 10 घंटे सोना है। अगर हम उससे अलग हो रहे हैं तो रिलीजियसली हम गलत हो रहे हैं। ये उस समय का एथिक्स था। तो it was not based on it was not based on logic, it was not based on reason. यहां पर इस बैकग्राउंड में सुकरात ने कहा कि भाई क्वेश्चन करो, क्वेश्चन करो कि आपके धर्म में ये बात कही गई है कि भाई हमें इस इतने घंटे काम करना है, हमें केवल अपने धर्म के लोगों से ही प्यार करना है। इस चीज़ को क्वेश्चन करो कि क्यों हमें अपने ही धर्म के लोगों से प्यार करना है, क्यों दूसरे धर्म के लोगों से प्यार नहीं करना है। इस चीज़ के पीछे लॉजिक ढूंढने की कोशिश करो। तो क्या करते थे ना ये ये कहीं पे भी जाकर बातचीत करना शुरू कर देते थे। कहीं पर भी जाकर ये बातचीत करते थे, स्टूडेंट्स के साथ, यंगस्टर्स के साथ बातचीत करते थे और बातचीत करते उनसे सवाल पूछते थे। उनसे सवाल पूछकर उनको उनके जो उस समय की धारणाएं थी वो प्रूव कर देते थे कि भाई तुम्हारी धारणा में कोई दम नहीं है, फ्लॉड है। सो, कोई अगर इनको कहता था जी हमारे धर्म में ये कहा गया है कि भाई हमें अपने ही धर्म के लोगों से प्यार करना चाहिए, ये सवाल पूछना शुरू कर देते थे। डायलेक्टिक्स, जैसे कि मैंने आपको कहा, ये सवाल पूछते थे कि क्यों तुम्हारे धर्म के लोगों से प्यार करना है भाई, क्यों दूसरे के धर्म के लोगों से प्यार क्यों नहीं करना, क्यों उनकी कदर करनी नहीं है। ये सवाल पूछते थे और ये हर चीज पे क्वेश्चन करते थे। ऐसे में उस समय की जो एरिस्टोक्रेसी थी, उस समय की जो एलीट क्लास थी, उनको खतरा सताने लगा। जो उस समय की रिच क्लास थी, जो एम्पायर चलाने वाले लोग थे, उनको खतरा सताने लगा, क्योंकि वो धर्म का सहारा ले रहे थे लोगों को कंट्रोल करने के लिए। उनको ये डर लगने लगा कि कहीं ये धर्म को ही लोगों से हटा ना दे, कहीं धर्म में जो लोगों का विश्वास है, because again marks ने क्या कहा कि religion is the opium of masses. ये रिलीजन जो है, मार्क्स की अगर हम बात माने तो रिलीजन क्या है, एक साधन है जिससे लोगों को कंट्रोल किया जा सकता है। मैकियावेली ने भी क्या कहा कि रिलीजन होना जरूरी है और राजा को रिलीजन का इस्तेमाल करना आना चाहिए। मैकियावेली ने भी तो ये कहा ना, राजा कहते, मैकियावेली क्या कह गए कि भाई राजा को धर्म का इस्तेमाल इसलिए नहीं करना है क्योंकि वो धर्म में विश्वास रखता है, राजा को धर्म का इस्तेमाल इसलिए करना है क्योंकि राजा इसे एज अ टूल यूज कर रहे हैं टू कंट्रोल अदर्स।
सो, उस समय के जो लोग थे, उस समय के जो एलीट क्लास थी, उनको डर सताने लगा कि यार ये कहीं बंदा, हमारे जो लोग हमसे इतना डरते हैं, धर्म के नाम पर हम उन्हें कंट्रोल कर लेते हैं, कहीं ये हट गए तो हमारे राज का क्या होगा। तो उन्होंने शोर मचा दिया, जो एलीट क्लास थी उन्होंने शोर मचा दिया कि भाई ये सुकरात जो है, he is corrupting the youth, ये हमारी जो आने वाली जनरेशन है, हमारी जो यंग जनरेशन है, उनका ये बुद्धि भ्रष्ट कर रहा है, उनको धर्म से दूर लेकर जा रहा है। और उन्होंने कहा that he is dangerous for the state. उन्होंने इसे या सुकरात या सोक्रेटिस की टीचिंग्स को डेंजरस फॉर द स्टेट बता दिया। क्यों? क्योंकि सोक्रेटिस ऐसा पहला बंदा है जो कहता है जी हर चीज के ऊपर सवाल करो, लॉजिक से बात करते हैं। सो, ही इनको कहा जाता है that he introduced reasoning, he introduced reasoning, इसका भी श्रेय इनको जाता है। नाउ नाउ सो अल्टीमेटली हुआ क्या, सुकरात के अगेंस्ट ट्रायल शुरू होता है, सोक्रेटिस के अगेंस्ट स्टेट में ट्रायल शुरू होता है, इनको जो है कोर्ट में ले जाया जाता है और इनके खिलाफ पूरा का पूरा मुकदमा शुरू हो जाता है। उस समय इनके कुछ दोस्त थे, उनमें से एक नाम क्रेटो भी था। तो इनके दोस्त ने इनको कहा, कुछ इन्फ्लुएंशियल फ्रेंड्स थे कि भाई देखो सुकरात, तुम्हारे पास दो ऑप्शंस हैं, हम तुम्हें मदद करने के लिए तैयार हैं, तुम्हारे पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ये है कि भाई हम तुम्हें मरने नहीं देना चाहते, क्योंकि तुम्हारी जो हरकतें हैं, तुम्हारा जो ज्ञान है, तुम्हारा जो तरीका है, ये बात तो पक्की है कि स्टेट तुम्हें दोषी पाएगी, क्योंकि तुम करप्ट कर रहे हो यूथ को, स्टेट तुम्हें दोषी पाएगी और तुम्हें मार देगी, ये बात में कोई डाउट है ही नहीं। सुकरात ने कहा कि तुम्हारे ऑप्शंस तो बताओ मुझे क्या है। तो क्रेटो ने इनको कहा कि भाई देख, तुम्हारे पास दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ये है कि तुम स्टेट छोड़कर भाग जाओ, हम तुम्हारी उसमें मदद करेंगे, इस तरीके से मुकदमा भी खत्म हो जाएगा, तुम दूसरी स्टेट में चले जाओगे, तुम्हारी जान भी बच जाएगी। पहला ऑप्शन ये है। सुकरात ने सुना कि ठीक है भाई, तेरा पहला ऑप्शन सुन लिया, अब दूसरा ऑप्शन बता। तो क्रेटो ने कहा कि दूसरा ऑप्शन ये है कि तू भाग मत, तू स्टेट से माफी मांग ले, राजा से या पूरी जो एलीट क्लास है, एरिस्टोक्रेसी, उनसे माफी मांग ले, उनको बोल कि मेरे से गलती हो गई, मैंने जो भी बातें कही वो गलत थी, रिलीजन में जो बात कही गई है वो सच है, उसको क्वेश्चन नहीं किया जाना चाहिए। सोक्रेटिस का वही बात कि he was ready to take the stand, he was ready to die. तो उन्होंने कहा कि भाई ये दोनों ऑप्शंस मुझे मंजूर नहीं है, and he rejected both the options. वो रिजेक्ट कर देते हैं, and he replied that my philosophy is my life. उन्होंने कहा कि मेरी फिलॉसफी मेरी लाइफ है, my philosophy is my identity. अगर मैं अपनी फिलॉसफी के लिए स्टैंड नहीं ले सकता, there is no point in living such kind of life. उन्होंने क्या कहा, life carries no meaning if we can not live according to the ideas we subscribe to. So again क्या कह गए कि लाइफ का कोई मतलब नहीं रह जाता बॉस, अगर हम उन आइडियाज के लिए स्टैंड ना ले पाए जिनके लिए हम सब्सक्राइब करते रहे, जिनके लिए हम सारी उम्र लड़ते रहे, जिनके लिए हम सारी उम्र स्टैंड लेते रहे, एंड में मौत के डर से मैं अपने उन आइडियाज के लिए ना खड़ा हो पाऊं। कह रहे जी ऐसा मेरा ज्ञान है नहीं, my idea is what I stand for, and अगर उसके लिए मुझे मरना भी पड़े तो मैं मरूंगा। सो ये दो कोटेशंस हमने यहाँ पर कवर कर ली। पहला क्या था, that my philosophy is my life, ये पहली कोटेशन हमने यहाँ पे कवर की। किस कंटेक्स्ट में ये सुकरात ने कहा कि my philosophy is my life, ये मैंने आपको बताया। एंड दूसरा इन्होंने क्या कहा, that life carries no meaning if we can not live according to the ideas we subscribe to. ये दूसरी फिलोसफी की कोटेशन इनकी हमने यहाँ पे कवर कर ली। क्यों कहा इन्होंने, मैंने आपको समझाया, क्योंकि भाई ये इन्होंने जिस आइडिया के लिए स्टैंड लिया वो आखिरी दम तक लिया, मरने के लिए भी ये रेडी हो गए। तो अल्टीमेटली वही हुआ। अल्टीमेटली इन्होंने जहर का प्याला पिया, hemlock, he was ready to drink hemlock. ये भागे नहीं, ये भागे नहीं और इन्होंने जहर पी। एक और इंटरेस्टिंग बात यहां पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर सुकरात चाहते तो भाग सकते थे और वो चाहते तो स्टे-, स्टेट के खिलाफ बाहर जा, जाकर आवाज भी उठा सकते थे, क्योंकि सुकरात उस समय काफी फेमस थे और उनका ऐसा नहीं है कि सिर्फ अथेंस में लोग उनको जानते थे, बाहर भी उनको जानते थे, बाहर के राजा लोग भी उनको जानते थे। इफ ही वांटेड तो ये जाते बाहर के देशों में जाकर और वहां पे उन राजाओं की मदद लेकर अथेंस के ऊपर हमला भी करवा सकते थे। एवरीथिंग वाज पॉसिबल, जैसे कि हमने फ्रेंच रिवोल्यूशन में भी देखा था, लुई जो थे, प्रिंस लुई, किंग लुई जो थे, वो भागना चाह रहे थे फ्रेंच रिवोल्यूशन में ताकि दूसरे देशों की मदद से वो फ्रेंच रिवोल्यूशन को कुचल सकें, है ना। अगर ये चाहते तो सुकरात के केस में भी हो सकता था, लेकिन सुकरात ने ऐसा नहीं किया। सोक्रेटिस क्या कह गए, कहते जी he, he believed in unquestionable obedience to state. अब मजे की बात यह है कि कहते हैं कि भाई स्टेट चाहे गलत भी हो, स्टेट एक मौका गलत भी हो सकती है, या मुझे ऐसा लगता है कि स्टेट के और मेरे विचार नहीं मिलते हैं, but it does not give me the right to revolt against the state. इन्होंने ये तक कह दिया कि स्टेट अल्टीमेट अथॉरिटी है और अगर स्टेट गलत भी है तब भी मेरे पास ये अधिकार नहीं है कि मैं स्टेट के खिलाफ रिवोल्ट करूं। सो ये इनका थर्ड कोटेशन है या इनका थर्ड आइडिया है that unquestionable obedience to state. ये कहते हैं कि भाई जो स्टेट है उसके खिलाफ हमें आवाज उठाने का कोई अधिकार नहीं है। हेमलॉक इज जहर, उस समय इसको यूज किया गया था। चलिए ना, सो ये यहां पर हमें देखने को मिलता है, ये हमने यहां पर कवर किया। आई होप कि आपको इतना समझ आया होगा। अब हम आगे बढ़ेंगे इनकी नेक्स्ट कोटेशन पे। अगर अभी तक समझ आया तो गिव मी थम्स अप, फिर हम आगे अपनी नेक्स्ट कोटेशन पे बढ़ते हैं, ठीक है। सो नेक्स्ट कोटेशन क्या है नाउ, कहते हैं जी नॉलेज इज वर्च्यू। नॉलेज क्या है? वो वर्च्यू है। नॉलेज इज वर्च्यू, क्या मतलब है इसका समझते हैं, देखते हैं। कहता है जी scholars of the time were busy in understanding. देखिए उस समय हो क्या रहा था, उस समय के जो स्कॉलर्स थे जिनको हमने सोफिस्ट्स कहा, वो सोफिस्ट्स लगे हुए थे material realities of the life के बारे में जानने में। They were finding about the physics, chemistry and biology of life. वो जानना चाह रहे थे कि दुनिया कैसे बनी, वो जानना चाह रहे थे कि दुनिया या अर्थ रिवॉल्व किसके अराउंड करती है, वो जानना चाह रहे थे कि ये पत्थर कैसे बने, पहाड़ कहाँ से बने, रिवर्स कहाँ से आ रही हैं। वो फिजिकल रियलिटी के बारे में जानना चाह रहे थे। They wanted to learn about chemistry and biology of life. So what constitutes life they wanted to know. सुकरात कहते हैं कि भाई इतने तक मत रुको, that is not true knowledge. अगर आप यहां तक रुक गए कि what constitutes life या हमारे जीवन में क्या-क्या आ जाता है, अगर आप यहां तक रुक गए तो ज्ञान अधूरा रह जाएगा। हमें कहां पे जाना है? कहता जी हमें constitutes, what constitutes good life ये जानना है। अच्छा जीवन में क्या आता है, जीवन में क्या आता है, वहां तक रुक गए ना तो ज्ञान अधूरा है। हमें क्या हमें क्या जानना है? व्हाट कॉन्स्टिट्यूट्स गुड लाइफ, अच्छा जीवन में क्या आता है, अच्छे जीवन का सबसे अहम और सबसे महत्वपूर्ण कॉन्स्टिट्यूशन कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है, या सबसे अहम और महत्वपूर्ण अंग क्या है अच्छे जीवन का, हमें यह समझना है। जीवन का नहीं, अच्छे जीवन का। और ये कहते हैं कि अच्छे जीवन का सबसे जो इंपॉर्टेंट पार्ट है that is knowledge, that is knowledge. तो क्या कहा इन्होंने? कहते हैं कि scholars of that time were busy finding the physical, chemical and biological properties of life, but सुकरात ने क्या कहा? That is not enough to know what constitutes life, it is even more important to know what constitutes good life for virtuous life, right? So good life या वर्चुअस लाइफ में क्या आ जाता है? उन्होंने कहा knowledge is the only essential ingredient for virtuous life. अच्छे जीवन को जीने के लिए ज्ञान सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट है या ज्ञान सबसे इंपॉर्टेंट एलिमेंट है। इसीलिए इन्होंने क्या कहा, नॉलेज इज गुड लाइफ या फिर नॉलेज इज वर्च्यू। सो ज्ञान या नॉलेज इज गुड लाइफ या फिर knowledge is virtue. So again please understand कि गुड लाइफ या फिर वर्चुअस लाइफ एक ही बात है। ओके, वर्चुअस लाइफ या गुड लाइफ एक ही बात है। तो इन्होंने कहा कि वर्चुअस लाइफ या वर्चू क्या है? नॉलेज है, यानी कि अच्छा जीवन जीने के लिए हमें क्या चाहिए? नॉलेज चाहिए, वो इन्होंने कहा। फिर बात आती है कि नॉलेज कहां से आएगी, ट्रू नॉलेज कहां से आएगी? क्या ट्रू नॉलेज वो है जो हमें बाहरी लोगों के द्वारा बताई जाती है? क्या ट्रू नॉलेज वो है जो सोफिस्ट्स आके हमें समझा जाते हैं, या फिर ट्रू नॉलेज का कोई सोर्स अलग है? तो सुकरात ने कहा कि भाई true knowledge comes from within, true knowledge हमारे अंदर से आएगी। The source of true knowledge is our सोल, हमारी जो आत्मा है वो है सोर्स ऑफ ट्रू नॉलेज। हमारी आत्मा से आएगी ट्रू नॉलेज, सच्चा ज्ञान हमारी आत्मा से आएगा। कैसे आएगा, कैसे हम अपनी वॉइस ऑफ सोल को सुने, हमारी आत्मा की आवाज को हम कैसे सुने? तो उसने क्या कहा कि भाई हमें डायलेक्टिक्स के थ्रू अपनी आत्मा की आवाज को सुनना होगा। अपने आप से सवाल कर लो, एक दूसरे से सवाल करो कि अगर हम इस चीज में विश्वास रख रहे हैं तो क्यों रख रहे हैं, काय काय को हम यहां पर कह देते हैं कि यार ठीक है ये करना चाहिए। हमारे धर्म में कहा जाता है, किसी भी धर्म में कोई भी बात कही जाती है तो वो धार्मिक ग्रंथ ने आपको बता दिया। सुकरात कहते हैं कि क्या ये ट्रू नॉलेज है? नहीं। आप इसको सवाल करो और सवाल करके समझने की कोशिश करो, आप ही को अंदर से ही जवाब आएगा कि यार ये इसका मतलब ये है तो इसका मतलब ये हो नहीं सकता। सो, ये जो अंदर से आवाज आ रही है, डायलेक्टिक्स के थ्रू आवाज आ रही है, इसे इन्होंने वॉइस ऑफ सोल कहा और ये है true knowledge. So through use of logic and reasoning हम ट्रू नॉलेज यानी कि सच्चा ज्ञान हासिल कर सकते हैं, ऐसा सुकरात ने कहा। चलिए फिर आता है wisest is he who knows that he does not know. एक और कोटेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड फेमस कोटेशन इनकी रहती है। एंड ये जो कोटेशंस आप यहाँ पे देख रहे हो ना, ये सारी की सारी कोटेशंस आप अपने एसे के exam के लिए भी रेडी करते जा रहे हो, ठीक है। सो क्या कह गए, कहते जी wisest is he who knows that he does not know. कहता इसका मतलब क्या है, देखिए थोड़ा सा थोड़ा सा पता अगर एक स्टूडेंट को चला जाए चल जाए, लक्ष्मीकांत भी पढ़ लेते हैं ना कुछ स्टूडेंट्स, हम देखते भी हैं, लक्ष्मीकांत भी पढ़ ली, उसके बाद जब वो क्लास में आके बैठेगा तो वो टीचर को भी ऐसे समझ रहा होता है कि ये बच्चा लगा हुआ है समझा रहा है, मतलब वो ऐसा हो जाता है कि थोड़ा सा ज्ञान आ जाए हमसे हैंडल नहीं हो पाता है ना। वो ऐसा जब हमें होता है, क्लास में भी होता है, हम कोई चैप्टर एडवांस में भी पढ़कर चले जाएं, क्लास में एक स्कूल में भी लगा लो, कोई चैप्टर हमने ट्यूशन पे पढ़ लिया और वो स्कूल में पढ़कर चले गए, थोड़ा सा ज्ञान आया नहीं है, टीचर को हम अपने से कम समझना शुरू कर देते हैं। ऐसा हमने देखा है बचपन में, हमने फील भी किया है कि ट्यूशन पे एक कंसेप्ट क्लियर करके चले गए, उसके बाद क्लास में जाके स्कूल में जब बैठे तो टीचर को तो हम ऐसे समझ रहे होते हैं कि बच्चा है लगा हुआ, कोई बात नहीं, बात करता रहने दो, करने दो। क्यों भाई? क्योंकि जो थोड़ा सा भी नॉलेज अगर हमें आ जाती है तो हमें लगने लगता है कि पता नहीं हमने क्या जान लिया। सुकरात ने यह कहा कि भाई यहां तक नहीं रुक सकते। उन्होंने कहा कि there are some people possessing splintered knowledge think that they know everything, hence their growth stops and they are unable to utilize their potential. जो, जो लोग ऐसा मान लेते हैं कि थोड़ा सा भी हमने जान लिया और उसके बाद हमें सब कुछ पता लग गया, बस वो वहीं पे रुक जाते हैं, उसके बाद दे कैन नॉट ग्रो. क्योंकि जब ये हमें पता चल गया या जब हमने ये मान लिया कि हमें तो सब कुछ आ गया, हमारी और सीखने की जो इच्छा शक्ति होनी चाहिए थी वो रुक जाती है। We are not willing to learn any more, we are not willing to grow any more. So जो हमारा पोटेंशियल होना चाहिए था वो नहीं हम ग्रो कर पाते, जहां पर पहुंच गए बस वहीं पर रुक जाते हैं।
यहां पर अगर आप रुक गए आप मार खा गए। और यही बात सुकरात ने कही। क्या कहता है? Wisest is he who knows that he does not know. And ये अपने आप के भी बारे में कहते हैं कि भाई इतना जानने के बाद मैंने ये जाना कि मुझे कुछ नहीं पता। ये अपने बारे में भी यही कहते हैं कि मैंने इतनी पढ़ाई करी, इतना जाना, उसके बाद ये मैंने जाना कि मुझे कुछ नहीं आता, मैंने कुछ नहीं जाना, right. So I learned but then I realize that I don't know anything, right. So that is what he says. And when we know that we don't know, we try to gain more knowledge. ये कहते हैं कि जब हमें ये पता होता है कि भाई मुझे कुछ नहीं आता, तभी मेरे अंदर से एक आग आती है, एक इच्छा शक्ति आती है, मेरे अंदर एक, एक प्यास जगती है कि भाई मुझे और जानना है। जब मुझे ये पता चल गया ना कि मुझे आ गया, बस मैं वहीं रुक जाऊंगा, मेरी ग्रोथ नहीं होगी, मेरा पोटेंशियल खत्म। लेकिन जब मैंने ये रखा अपने अंदर कि यार अभी तो और बहुत जागना है, इसीलिए कहते हैं that education is a life long process. Education आपकी फॉर्मल एजुकेशन साथ खत्म नहीं हो जाती। आपके स्कूल कॉलेज बेशक पीछे छूट जाएं, लेकिन आपका जो लर्निंग कर्व है या जो लर्निंग प्रोसेस है ये आपके आखिरी दम तक चलता है। और जो व्यक्ति आखिरी दम तक सीखता है वही ग्रो करता है। आप जितने बड़े-बड़े जो भी सक्सेसफुल लोग हैं, चाहे वो पॉलिटिक्स में हैं, चाहे वो बिजनेस में, कहीं पर भी देख लो, उनकी एक हॉबी आपको जरूर मिलेगी, या तो वो पढ़ते हैं या फिर वो दूसरों को सुनते हैं और उनसे ज्ञान प्राप्त करते हैं। So don't stop learning. That is what Socrates या Socrates told us around 2400 years back, right? So that is what he says. कहता है an unexamined life is not worth living. ये एक और बहुत ही ब्यूटीफुल सी कोट है, आज की हमारी आखिरी कोटेशन रहेगी। कहता है कि unexamined life is not worth living. इसका क्या मतलब है? देखिए, इसका मतलब सिर्फ सिंपल सा है कि हम इग्नोरेंस में जी रहे हैं, हमारा सारा जीवन इग्नोरेंस में बीत जाता है, हमें पता ही नहीं होता कि हम कुछ काम कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं, है ना। हम क्यों कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं, क्यों करते हैं, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। Just in the name of custom, just in the name of tradition. हमारे परिवार में हमेशा से ऐसे होता है, हमारे समाज में हमेशा से ऐसे होता है, हम करते रहते हैं, भेड़ चाल चलते रहते हैं। कहता जी ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। हो सकता है कि आपका सारा समाज एक गलत रास्ते पर चल रहा हो, जैसे कि सती प्रथा की हमने बात की थी। भाई उस समय जब राजा राम मोहन रॉय ने सती प्रथा के अगेंस्ट स्टैंड लिया था तो उस समय तो सारा समाज उसमें विश्वास रखता था। तो उन्होंने अपनी लाइफ में इस चीज को एग्जामिन किया कि यार ये वाकई में एक गलत प्रथा है, हमें इसको कंटिन्यू नहीं करना चाहिए। और जिस दिन हम ये करना शुरू कर देते हैं, हम अपनी लाइफ को एग्जामिन करना शुरू कर देते हैं, उस दिन हम चेंज के इंजन बनते हैं, उस दिन हम एजेंट ऑफ चेंज बनते हैं। So that is what he said, that unexamined life is not worth living. Unexamined life, जहां पर अपनी लाइफ को हम इग्नोरेंस में जिए जा रहे हैं, it is not worth living. आप में और एनिमल्स में कोई फर्क नहीं रह गया।
एनिमल्स भी करते हैं तो करते ही जाते हैं, आप भी करते हैं तो हम करते ही जाते हैं, हमें कारण नहीं पता होता। Again Socrates is questioning each and everything. वो कहते हैं कि लॉजिक लगाओ, हर चीज को कर रहे हो तो क्यों कर रहे हो, मोबाइल देख रहे हो क्यों देख रहे हो, is it giving me some pleasure, क्या ये प्लेजर लॉन्ग टर्म है या फिर अभी रील्स देख के खत्म, बस यहीं पे मेरा टाइम वेस्ट। तो ये यहां पर इन्होंने कहा that he believed that throughout our life we live in ignorance, we accept external ethics, we ignore the voice of inner soul and we do not question the commands that we get from outside and action that we perform. So क्या कह रहे हैं कि भाई बाहरी ज्ञान हमें जो मिलता है हम उसके हिसाब से चलते रहते हैं, इनर वॉइस या सोल की जो वॉइस होनी चाहिए थी वो हम सुनते नहीं, सोल की वॉइस आनी थी that was true knowledge, true knowledge हम नहीं लेते हैं। इसका मतलब हम क्या कर रहे हैं, एक ऐसे जीवन को जी रहे हैं जो कि एक्चुअल में जीवन है नहीं, it is just existence, it is not living, it is just existence. So ये कुछ कोटेशंस हमने आज सोक्रेटस की यहाँ देखी। इनका अगर कंसेप्ट हम बात करें, इनका हमें इनके बेसिकली इनका जो सोर्स ऑफ नॉलेज है वो है प्लेटो की राइटिंग्स। इनकी कोई डायरेक्ट ऐसी किताब नहीं है जो कि इन्होंने लिखी हो। इनका जो मैक्सिमम हमें ज्ञान मिलता है इनके बारे में वो प्लेटो की राइटिंग से हमें मिलता है। और अगले सेशन में मैं कोशिश करूंगा कि प्लेटो को भी हम लेकर आएं। और अगला सेशन हमारा कल दोबारा पाँच बजे होने वाला है, जैसे कि पहले भी होता रहा है। तो कल शाम पाँच बजे दोस्तों हम दोबारा मिलेंगे। एक चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको अगर ये सेशन पसंद आया तो लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं, इसे लाइक कर सकते हैं। इस सेशन की पीडीएफ मैं यहाँ पे भेजूंगा एंड और अगर आपके सजेशंस हों तो वो आप मुझे भेज सकते हैं। कल शाम पाँच बजे दोबारा हम इसी चैनल पर दोबारा मिलेंगे एक नए फिलोसोफर के साथ। आई होप कि आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। Thank you very much for joining me today and I had a great time with you all. Thank you. And कल शाम पाँच बजे, अच्छा तो ये दूसरा ये कि भाई अगर आप वाकई में ज्वाइन करना चाहें तो ये भी कर सकते हैं। सिक्स्थ LIVE Foundation Batch हमारा अभी क्लोज होने वाला है, ठीक है। सो चांद लाइव का कोड इस्तेमाल करके वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you very much. कल दोबारा मिलेंगे। अगर आपको ये पसंद आया हो तो लोगों को बताइएगा ज़रूर, शेयर कर सकते हैं। Thank you, thank you, thank you.